तो आज है दीपावली और मैं शुभकामनाएं देना चाहता हूं आप सबको दीपावली की। Shubh Deepavali आप सबको। होप करूंगा कि आपके घर में अगर कोई दिक्कतें हैं, कोई परेशानी है तो सबकी सब दूर हो जाए, खुशियां बरसे, धन बरसे एंड खुश रहो आप सब भाई। जितना हो सके सेलिब्रेट करो, साल में एक बार मौका मिलता है, बिल्कुल मिस मत करना। जिसमें मजा है वो चीज़ करो, कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, सेलिब्रेट करो दीपावली। एक बार फिर से Shubh Deepavali आप सबको, जय श्री राम। तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. तो भाई CM Punk के रिटर्न टीचर्स खत्म ही नहीं होते हैं। कभी WWE खुद से करती है तो कभी वो एरेना करती है जहां पे कि CM Punk Survivor Series में पॉसिबली आ सकते हैं, तो कभी खुद CM Punk कर देते हैं। अब देखो एरेना का टीज करना ना कोई ये पहली बार नहीं हो रहा है, कोई ये बहुत शॉकिंग चीज़ भी नहीं है, क्योंकि हमने ब्रे वाइट के टाइम भी देखा था कि जिस एरेना में ब्रे वाइट का रिटर्न होने वाला था एक्सट्रीम रूल्स के लिए, वहाँ पर भी कुछ टीजर्स वगैरह पहले आए थे, या फिर WWE जहाँ पे शो कर रही थी रॉ SmackDown एक्सट्रीम रूल्स से पहले, वहाँ पर भी जो है मल्टीपल वाइट रैबिट के टीजर्स वगैरह थे। तो एरेना वगैरह भी जो है टीज करती है क्योंकि WWE जो है उसको कंट्रोल में ले लेती है एंड WWE अपने हिसाब से चीज़ें करती है। तो अब मैं आपको बता दूं कि क्या हुआ है। ऑल स्टेट एरेना जहां से कि Survivor Series होने वाला है, जी हाँ शिकागो की बात कर रहा हूँ मैं, वहाँ पे कल्ट ऑफ पर्सनैलिटी आज प्ले करा गया। एंड सिर्फ यही एक बड़ी न्यूज़ नहीं है गाइस, कोइंसिडेंस तो बिल्कुल नहीं हो सकता है। ये तब प्ले हुआ जब एक इवेंट चल रहा था जो कि WWE स्पॉन्सर्ड था। तो ये जो इवेंट हो रहा था उसको WWE ने स्पॉन्सर करा था एंड ये इवेंट हो रहा था ऑल स्टेट एरेना में, जहाँ पे कि अभी से दो हफ्ते बाद Survivor Series होने वाला है एंड जहाँ के लिए CM Punk रूमर्ड है। तो इन सारी चीज़ों के बीच CM Punk का theme song cult of personality भी प्ले करा जाता है। एंड अगेन रिपीटिंग कि ये WWE का जो है स्पॉन्सर्ड इवेंट था। तो यहाँ पे काफ़ी मैसिव चीज़ें बताने की जरूरत है भी नहीं कि कितना मैसिव है खुद में अपने आप में। तो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स हैं आप लोग कमेंट करके बताना जरूर से। मेरे अकॉर्डिंग CM Punk पक्का आ रहे हैं। अच्छा एक और अपडेट है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको पढ़ के एक बार बता देता हूँ। CM Punk song is played during a WWE sponsored hockey match held at Allstate Hall, which is the same hall as the upcoming Survivor Series in Chicago. तो ये तो काफ़ी अश्योर करता है हमें कि हाँ भाई एरेना भी जो है प्रिपेयर कर रही है CM Punk के लिए। हालांकि मुझे बहुत अच्छे से मालूम है कि शिकागो के होम ग्राउंड टैलेंट है CM Punk, तो वहाँ पर उनको जो है काफ़ी रिस्पेक्ट भी मिलती है। लेकिन क्या ये कोइंसिडेंस है कि WWE के ही जो है स्पॉन्सर्ड इवेंट में ये वाला होगा मैं थीम सॉन्ग प्ले? मेरे अकॉर्डिंग तो ये बिल्कुल भी कोइंसिडेंस नहीं है, ये इंटेंशनली करी गई चीज़ें हैं। खैर आगे बढ़ते हैं, अगली स्टोरी कवर करते हैं जो कि एक और बहुत ही मेजर स्टोरी है एंड कह सकते हैं कि शायद ये इस महीने की सबसे बड़ी स्टोरी होगी। ये सबसे बड़ी स्टोरी क्यों है? Randy Orton के रिटर्न का हम लोग वेट कर रहे हैं, same goes with CM Punk, दोनों के रिटर्न का वेट कर रहे हैं, दोनों का रिटर्न रूमर्ड है Survivor Series के लिए। अब एक चीज़ थी एंड लोगों को काफ़ी कंफ्यूजन थी कि भाई अगर Survivor Series में इन दोनों का रिटर्न होगा तो ये थोड़ा वियर्ड नहीं हो जाएगा, CM Punk Randy Orton दोनों एक ही दिन अगर वापस आ रहे हैं तो ये एक दूसरे की हाइप नहीं खा जाएंगे। तो ऐसे में जो है गाइस यही एक प्रॉब्लम थी एंड इसी वजह से लोगों को लग रहा था या तो Randy Orton आएंगे या तो CM Punk आएंगे, कोई एक आएगा, दोनों तो नहीं आने वाले। लेकिन ये प्रॉब्लम अब शायद से सॉल्व हो चुकी है क्योंकि Randy Orton का रिटर्न Survivor Series में नहीं बल्कि उससे पहले होने वाला है, जस्ट आखिरी एपिसोड में आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो ये क्या अपडेट है एंड ये फाइटफुल की तरफ से है और किसी ऐसे सोर्स की तरफ से नहीं है जिस फाइटफुल कहता है कि फेक है, खुद फाइटफुल नहीं रिपोर्ट करा है। फाइटफुल का कहना है As per Fightful Select, WWE is planning to announce Randy Orton as the fifth member of Team Cody for War Games match. It is planned to be revealed before Survivor Series to remove speculations regarding CM Punk. तो बताया जा रहा है कि Fightful Select के अकॉर्डिंग जो WWE है वो प्लान कर रही है Randy Orton को टीम कोडी के फिफ्थ मेंबर के तौर पे अनाउंस करने की, एंड ये अनाउंसमेंट होगी Survivor Series से पहले, ताकि जो लोग हैं वो स्पेकुलेशंस छोड़ दे कि CM Punk Survivor Series में आएंगे टीम कोडी के पार्टिसिपेंट बन के। तो WWE चाहती है कि लोग ये सोचना छोड़ दे कि CM Punk जो है वो मिस्ट्री पार्टनर बन के आएंगे टीम कोडी के लिए, एंड WWE चाहती है कि स्पेकुलेशंस खत्म हो जाए, लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं होने वाली। लोग भले ये सोचना छोड़ देंगे कि टीम कोडी में आएंगे CM Punk, एंड वैसे भी काफ़ी कम ही लोग ये सोच रहे थे, लेकिन इसके बावजूद CM Punk का रिटर्न जरूर से हो सकता है खुद के सेगमेंट में या फिर नाकामुरा के सेगमेंट में। तो यहाँ पे Randy Orton, दिमाग लगाओ भाई जरा इस चीज़ को सोचो, कितना मेजर रिटर्न है Randy Orton, जो कि WWE इतने टाइम से प्लान कर रही है एंड इतने टाइम बाद Randy Orton वापस आ रहे हैं। क्या उनका रिटर्न Survivor Series से पहले WWE इसीलिए करा रही है क्योंकि Survivor Series में सिर्फ एक मैच देना है? Survivor Series में एक भयंकर रिटर्न हो सकता था, वहाँ पे मिस्ट्री पार्टनर बन के आ सकते थे Randy Orton, वो काफ़ी मेजर सरप्राइज होता। लेकिन WWE अगर वहाँ पे ये चीज़ नहीं करा रही है, that means कि इससे भी मेजर कोई सरप्राइज जो है प्लान्ड है, एंड वो क्या है वो आपको बहुत अच्छे से मालूम है। तो Randy Orton जो कि एक प्रॉब्लम थे थोड़े बहुत CM Punk के रिटर्न में कि भाई ऑर्टन अगर आएगा Survivor Series में तो पंक कैसे आएगा, तो ये प्रॉब्लम ही खत्म हो गई है। ऑर्टन Survivor Series से पहले आ जाएंगे एंड उसके बाद Survivor Series में इनसे भी मेजर जरूर ना जरूर कोई सरप्राइज है, तभी Randy Orton पहले आ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Asuka को लेके। तो Asuka का टर्न हमने देख लिया SmackDown में कि वो जो है हील बन चुकी हैं एंड ज्वाइन कर चुकी हैं डैमेज कंट्रोल को। क्या ये एक टेम्पररी मूव है या फिर एक परमानेंट मूव है, इसको लेकर अपडेट आई निकल के सामने। एंड अपडेट के अकॉर्डिंग बताइए क्या है कि Asuka जो है उनको परमानेंटली इंटरनली लिस्ट कर दिया गया है डैमेज कंट्रोल के मेंबर के तौर पे। यानी कि परमानेंट कहने से मतलब ये है कि जब तक ये फैक्शन रहेगी तब तक मान के चलो कि Asuka रहेंगी। एंड लोग जो है काफ़ी हाइप हो चुके हैं इस चीज़ को देख के। एक ही टीम के अंदर बेली है, पूरी डैमेज कंट्रोल है, इयो स्काई, कायरी सेन हो गई, Asuka हो गई, साथ में आपको ये भी देखने को मिल जा रही है वहाँ पे डकोटा का। तो ऐसे में भयंकर फैक्शन बन चुकी है एंड लोगों को लग रहा है कि विमेंस डिवीजन को बहुत भयंकर वाली डोमिनेट भी करने वाली है। तो अभी के हिसाब से गाइस मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि Asuka जो है वो परमानेंट मेंबर अभी के हिसाब से बताई जा रही है कि डैमेज कंट्रोल में होंगी। क्या थॉट्स है आपके, कमेंट करके बताना जरूर इस चीज़ के रिगार्डिंग। क्या आपको लगता है कि Asuka एक परफेक्ट फिट है डैमेज कंट्रोल के लिए? मेरे अकॉर्डिंग अभी तक तो चीज़ें सही दिख रही हैं, जब तक सही दिख रही है तब तक सारी चीज़ें सही है मेरे अकॉर्डिंग तो, एंड I think ये परफेक्ट ही है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि अपनी जुड़ी हुई है फ्राइडे नाइट SmackDown की व्यूअरशिप को लेके। तो SmackDown की व्यूअरशिप आ चुकी है निकल के सामने, थोड़ी बहुत आगे पीछे रही है, ज़्यादा कुछ नहीं है। SmackDown की इस वीक की व्यूअरशिप है 2.090 मिलियन एंड पिछले वीक की भी इसी के आसपास थी, कोई बहुत Massive डिफरेंस नहीं था। तो मेरे अकॉर्डिंग तो भाई एपिसोड के हिसाब से सही व्यूअरशिप है। आप लोग चाहो तो अपने थॉट्स अपने ओपिनियंस बता सकते हो कमेंट करके। आगे बढ़ते हैं, अगली स्टोरी कवर करते हैं जो कि है Santos Escobar को लेके। तो SmackDown में जो एक मेजर मूव आया, मेजर टर्न आया, वो आया Santos Escobar की तरफ से, जब उन्होंने अटैक करा रे मिस्टीरियो के ऊपर, जब कार्लिटो ने उनको एक्सपोज करा कि भाई इसने जो है वो ना रे मिस्टीरियो को हराने में साथ दिया है लोगन पॉल का, क्योंकि इसी ने ब्रास नकल्स जो है घिसकाया था रिंग की तरफ। इसके बाद सैंटोस एस्कोबार को ये चीज़ बिल्कुल नहीं पसंद आई एंड रे मिस्टीरियो पे उन्होंने बाद में जाके अटैक कर दिया। अब ऐसे में जो है क्या रिएक्शन आया सैंटोस एस्कोबार का इसके ऊपर मैं आपको बता दूं। एस्कोबार जो एक फोटो ट्वीट करते हैं स्मैकडाउन से एंड कैप्शन लिखते हैं, Wrong choice, Rey Mysterio. It was supposed to be you and me. You did this. I put this thing together. I am LWO. SmackDown will belong to me. I run the bingo. तो यहाँ पे बेसिकली इनकी बातों से मुझे ये समझ आ रहा है कि ये थो, थोड़ी सी जलन वाली स्टोरी लाइन दिखाना चाह रहे हैं कि देखो ये चीज़ होने वाली थी सिर्फ मेरे तुम्हारे बीच में, लेकिन तुमने कार्लिटो को भी ऐड करा, तो ये जो है जलन वाली चीज़ें इनके अंदर पक रही है सैंटोस एस्कोबार के अंदर एंड वही एंगल दिखाने ये चाह रहे हैं। तो ये कह रहे हैं कि अब जो स्मैकडाउन मेरे हाथ में, मैं एल डब्ल्यू हूँ एंड अब मैं तुम्हें बताऊँगा। तो यहाँ पे शुरू से बताया गया था कि रे मिस्टीरियो से जलन वाला एंगल आएगा एंड उसके बाद सैंटोस एस्कोबार बिट्रे करेंगे मिस्टीरियो को। रे मिस्टीरियो ने टूर्नामेंट में जो सैंटोस एस्कोबार को रिप्लेस करके यूएस टाइटल भी जीत ली थी, तो वो सारी चीज़ें भी डेवलप हो रही थी एंड डब्ल्यू डब्ल्यू स्टोरी के अंदर यही कुछ दिखाना चाह रही है कि सैंटोस एस्कोबार जिनके अंदर खुन्नस भर गई थी रे मिस्टीरियो को लेके, उन्होंने बिट्रे करा मिस्टीरियो को इस रीजन की वजह से। अपनी आखिरी स्टोरी कवर कर लेते हैं गाइस, जो कि अपनी जुड़ी हुई है Jey Uso and Cody Rhodes को लेके। हालांकि बहुत मेजर स्टोरी नहीं है, बस जो है Cody Rhodes ने कमेंट करा है Jey Uso के ऊपर, तो वो मुझे लगा मैं आपको बता देता हूँ। रिसेंटली Cody Rhodes आए थे एक इंटरव्यू के अंदर एंड वहाँ से उनसे जो है सवाल पूछा गया ड्रीम टीम के बारे में वहाँ पे, तो ड्रीम टीम के बारे में आंसर करते हुए कहते हैं Cody Rhodes कि अभी सबसे रिसेंट में मैंने Jey Uso के साथ पार्टनरशिप करी है एंड ऐसा नहीं है भाई कि मैं किसी एक दो बंदे के साथ पार्टनरशिप कर चुका हूँ, मैंने बहुत सारे लोगों के साथ टैग टीम में कम्पीट करा है। अब Cody Rhodes कहते हैं कि उन्होंने अभी तक जितने भी टैग टीम पार्टनर्स देखे हैं उनमें से फेवरेट उनके Jey Uso बन गए, यानी कि Jey Uso की अलायंस उन्हें काफ़ी पसंद आई है। वो कहते हैं कि हमने कभी सोचा नहीं था कि ये चीज़ होगी, मैंने तो भाई तब तक नहीं सोचा था जब हम लोग एंट्री भी ले रहे थे फास्ट टेन में, फिर कुछ देर बाद हमने देखा कि हम दोनों के हाथ में चैंपियनशिप है, हम दोनों फास्ट टेन में स्टैंड टॉल कर रहे हैं एंड ये Jey Uso की पहली चैंपियनशिप थी जो कि उसने अपने भाई के बिना जीती, तो उसके लिए भी काफ़ी स्पेशल मोमेंट था एंड मेरे लिए वो काफ़ी फेवरेट पार्टनर भी बन चुका है as a tag team partner. यहाँ पे बात हो रही है तो Jey Uso को काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं Cody Rhodes एंड विश करते हैं बेटर फ्यूचर के लिए। अभी भी ये लोग पार्टनर ही हैं, रॉ में चैलेंज करेंगे वापस से टैग टीम चैंपियनशिप के लिए। पर्सनली मैं बताऊँ तो मुझे भी ठीक ठाक सी लग रही है टैग टीम एंड अगर Cody Rhodes के हिसाब से देखें तो उन्हें ये अलायंस बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है। फिलहाल इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स है, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, फॉलो करें मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप चैनल को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलता है अपने नेक्स्ट फिर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।